Student, welcome to online class. Today we will start your new chapter, chapter number 8 of history, Devotional PathsTo The Divine. ठीक है, ईश्वर से अनुराग मतलब ईश्वर से लगाव किस तरह टाइप्स का था एशियन टाइम में, उसके बारे में हम पढ़ेंगे। You may have seen people perform rituals of worship और shining bhajans, singing bhajans, kirtans और qawwalis, or even repeating the name of God in silence, and notice that some of them are moved to tears. क्या है, जैसे कि सभी आप लोग भी क्या है भजन कीर्तन करते होंगे, पूजा पाठ करते होंगे, अथवा अपने चुपचाप ईश्वर का नाम का जाप करते हुए देखा होगा। और आपने ये भी नोटिस किया होगा उसमें कि कुछ तो इतने भाव विभोर हो जाते हैं कि उनकी आँखों से क्या है आँसू निकल आते हैं। सच इंटेंस डिवोशन और love of God is the legacy of various kind of bhakti and Sufi movements that have evolved since the eighth century. और ईश्वर के प्रति ऐसा जो हमारा इमोशनल टच है, प्रेम भाव है और गहरी भक्ति है हमारी, क्या है इंटेंस ऑफ डिवोशन है, उन, उन विभिन्न प्रकारों के भक्ति तथा सूफी जो मूवमेंट है, आंदोलन की देन है, जिनका एटीन सेंचुरी में क्या हुआ था, उद्भव होने लगा था, जो एटीन सेंचुरी में स्टार्ट होने वाले हो रहे थे। ठीक है, the idea of a supreme God. अब है परमेश्वर का विचार, एक सुप्रीम गॉड का जो थॉट है उनके आइडिया कैसे आया। Before large kingdom emerge, different groups of people worship their own gods and goddess. क्या है, बड़े बड़े जो किंगडम से राज्य है उनमें क्या है, different groups of people worship, अलग अलग विभिन्न समूहों के लोग अपने अपने क्या है देवी देवताओं की क्या है पूजा क्या करते थे। As people were brought together through the growth of towns, trade and empires, new ideas began to develop. और उससे क्या है, जब लोग नगरों के डेवलपमेंट के लिए और व्यापार के लिए, ट्रेड, ट्रेड के लिए अन्य तथा जो अपने एम्पायर्स के हैं, साम्राज्य के माध्यम से एक साथ आते गए, मतलब एक साथ वह पूजा करने आते गए, तब नए नए जो थॉट्स हैं वह डेवलप होते गए। The idea that all living things pass through countless cycles of birth and rebirth, performing good deeds and bad came to be widely accepted. और क्या है, फिर यह बात व्यापक, मतलब यह बात व्यापक रूप से स्वीकार की जाने लगी, इस बात को स्वीकार किया जाने लगा कि सभी भी जो जिनका बर्थ हुआ है, जन्म हुआ है अच्छे, तथा उनके जो कर्म हुआ है बैड और अच्छे उनके एक्टिविटी है, कर्म है, वह उनके जीवन मरण और उनके जो रीबर्थ होता है उनके अंत चक, चक्रों से उनके रिबर्थ से होकर मतलब कई चक्रों से गुजरता है। Similarly the idea that all human beings are not equal even at birth gained gained around during the this period. क्या है? बर्थ के टाइम जो क्या है, इसी प्रकार का थॉट है कि बैठ गया कि सभी व्यक्ति जो है थॉट पीपल जो है बर्थ के टाइम पे बराबर उनका जो बर्थ होता है उस टाइम पे वह सेम नहीं होता है। और यह मान्यता भी है the belief that social privilege came from birth in a noble family और a high caste was the subject of many learned texts. और इससे यह भी मान्यता थी, बिलीव करते थे लोग विशेषाधिकार किसी क्या है जो अच्छे जो अधिकार हो उच्च परिवार अथवा ऊँची जो कास्ट है, हाई कास्ट है, लोगों में पैदा होने के कारण मिलते हैं। और कई पांडित्यपूर्ण ग्रंथों का विषय था। और ये किसका विषय था? सब caste was the subject learn text text ठीक है, मानते थे लोग कि जो अच्छी फैमिली में पैदा होता है उसके थॉट्स भी अच्छे होते हैं। Many people were uneasy with such ideas and turned to the teaching of the Buddha or the Jains, according to which it was possible to overcome social difference and break the cycle of rebirth through personal efforts. और क्या है, अनेक लोग लोगों लोग ऐसे उनके थॉट्स थे, विचारों के कारण बेचैन थे, थॉट्स के कारण क्या थे, वह असंतुष्ट थे कि लोग क्या, उनकी क्या मान्यता है कि वह मानते हैं जो उच्च कुल में पैदा होगा उस उसे ही क्या है अच्छी जो एजुकेशन वगैरह है या ग्रंथों का ज्ञान, जैसे जो ब्राह्मण कुल में होगा उसे ही होगा, वही जो डिवोशनल होगा, मंदिरों में पूजा पाठ करेगा, ठीक है, ऐसी मान्यताएँ थी। तो कुछ लोग इस मान्यता से क्या थे, बेचैन थे, उसे नहीं मानते थे। और इसलिए वह कुछ ने क्या वह उन लोगों ने क्या है बुद्ध तथा जैनों के जो उपदेश है, ठीक है, उनको उपदेशों की ओर उन्मुख हुआ, जिनके अनुसार क्या है व्यक्तिगत इंडिविजुअल जो हमारे प्रयास होते हैं, ट्राई करते हैं हम, सामाजिक अंतरों को दूर किया जा सकता है और जो उनका रिवर्थ का चक्र है, साइकिल है, उसको क्या है हम उससे छुटकारा पाया जा सकता है। Other other felt attract to the idea of a supreme God who could deliver human from such bondage of approached with devotion or bhakti. This idea advocated in the Bhagavad Gita grew in popularity in the early century of the common era. और क्या हुआ कि और कुछ अन्य लोग परमेश्वर संबंधी इस थॉट को की ओर अट्रैक्ट हुए थे, की ओर चले गए कि यदि मनुष्य में, पीपल, लोगों में क्या होगा, डिवोशनल जो मोशन, डिवोशनल जो उनमें इमोशंस होंगे, भक्ति भाव से परमेश्वर की शरण में आए और वह भगवान की ओर जाए तो क्या है, परमेश्वर व्यक्ति को इस बंधन से मुक्त कर सकता है। जैसा कि श्री जो हमारी श्रीमद् भागवत गीता में व्यक्त है, यह विचार सामान्य सन ईस्वी सन के प्रारंभिक शताब्दियों से लोकप्रिय यह हो गया था। Shiva, Vishnu, Durga as supreme deities came to be worshipped through elaborate rituals. और फिर क्या है, विशद धार्मिक अनुष्ठानों के जो उससे रिचुअल्स से देवी देवता जैसे शिवा, विष्णु, दुर्गा को क्या माना जाता था, सुप्रीम गॉड के रूप में उनकी पूजा की जाने लगी, रिचुअल्स उसको माना गया। At the same time gods and goddess worshipped in different areas came to be different with Shiva, Vishnu और दुर्गा। और सेम टाइम पे क्या है, साथ साथ भिन्न भिन्न क्षेत्रों में पूजे जाने वाले जो देवी देवताओं को क्या है, शिव, विष्णु या दुर्गा के रूप में माना जाने लगा। In the process local myths and legends became a part of the Puranic stories and methods of worship recommended in the Persian were introduced into the local cults. और क्या है, इसी जो प्रक्रिया में, इसी प्रोसेस में क्या हुआ, जो स्थानीय मिथक थे, स्थानीय जो मिथक थे, मिथक तथा किस्से कहानियाँ जो वहाँ के स्थान लोकल जो स्टोरीज वगैरह थी, पौराणिक जो स्टोरी होती है के भी अंग बन गए। और पुराणों में पूजा की जिन पत्तियों को, जिन जिन उसको यूज़ किया जाता था, उसकी अनुशंसा की गई, उसी को ही आगे चलाया गया और इन्हें स्थानीय पंथों से भी अपनाया, उनके जो स्थान वहाँ भी अपनाया जाने लगा था। Eventually the Puranas also laid down that it was possible for devotees to receive the grace of God regardless of their caste status. The idea of bhakti became so popular that even Buddhists and Jains adopt these beliefs. और उन्हें क्या है कि आगे चलकर क्या हुआ, पुराणों में भी इस बात का क्या हो गया, जो पुराण थे हमारे उसमें भी इस बात को बताया गया कि भक्त भले ही जो हमारे भक्त होते हैं किसी भी जाति पाति का हो, वह सच्ची भक्ति से ईश्वर की कृपा, मतलब वह सच्ची भक्ति से ईश्वर की कृपा प्राप्त कर, कर सकता है। और भक्ति की जो हमारी विचारधारा होती है इतनी अधिक लोकप्रिय हो गई कि बौद्ध और जैन मतावलियों ने भी इन विश्वासों को अपना लिया। जो बौद्ध और जैन परंपरा को मानते थे, बौद्ध और जैन धर्म को मानने वाले थे, उन लोगों ने भी भक्ति के हमारी जो भगवान वाली परंपरा है, परमेश्वर वाली, उसको मान, उस पर मान्यता उन्होंने भी दे दी थी, उसको मानने लग गए थे। और क्या है, पुराणों में भी यह लिखा गया है कि लोग चाहे मनुष्य चाहे किसी भी जाति का हो या किसी भी कुल का हो, अगर वह सच्चे मन से ईश्वर की प्रार्थना करता है तो उसे क्या है, ईश्वर प्राप्त हो जाता है। अब है a new kind of bhakti in South India, Nayanars and Alvars. ठीक है, नयनार्स एंड अलावर्स है। दक्षिण भारत में भक्ति का एक नया प्रकार है, प्रकार ना नयनार और अलावर के रूप में। अब हम इसको इसमें पढ़ेंगे। The seventh to ninth centuries saw the emergence of new religious movement. हमारी सेवन्थ और नाइन्थ सेंचुरी में क्या हुआ, कुछ नए धार्मिक जो मूवमेंट है वह हुए थे। Led by the Nayanar saints devote to Shiva and Alvar saint devote to Vishnu, who came from all caste including those considered untouchable like the Pulayar and the Purans. और उन्हें क्या है, क्या हुआ कि इस आंदोलन हुए तो इन जो मूवमेंट का नेतृत्व क्या है, नयानारो, जो नयानार को कहते हैं, जो शिव, शिव शक्ति को शिव संत होता है, शिव, शिव के भक्त है, और अलावर जो विष्णु संतों ने किया था इस मूवमेंट का। और यह संत सभी जो ये संत थे, भक्त थे, वह क्या है, सभी जातियों के थे, इनमें जाति पाति का कोई भेदभाव नहीं था, जिनमें पुलैया और पनार जैसे अस्पृश्य मतलब जो नीच जाति है समझी जाने वाली जातियों के लोग भी इसमें क्या थे, शामिल थे। They, they were sharply critical of the Buddhist and Jains and preached ardent love of Shiva और Vishnu as the path to salvation salvation. और उन्होंने क्या है, वह बौद्धों और जैन के कटु आलोचक थे और क्या है, मतलब वह बौद्ध जैन को नहीं मानते थे, शिव और विष्णु के प्रति सच्चे प्रेम को मुक्ति का मार्ग बताते थे। मतलब कि जो विष्णु और शिव की पूजा करेंगे वह लास्ट में क्या उनको मोक्ष प्राप्त होता हो या प्राप्त हो गया स्वर्ग में वह चले जाएँगे। The they draw upon the ideals of love and heroism as found in the Sangam literature, the earliest example of Tamil literature composed during the early century of the Common Era, and blended them with the value of bhakti. The Narayans and Alavar went from place to place composing exquisite poems in Praise of the deities enshrined in the village they visit and set them to music. जो शिव और विष्णु के भक्त थे, इन लोगों ने क्या क्या की? उन्होंने संगम साहित्य क्या उन्होंने संगम साहित्य तमिल भाषा में लिखा और जो उच्चारित था उदाहरण और सामान्य सन यानी ईस्वी सन की प्रारंभिक शताब्दियों में रचित से ही सम, समाहित प्यार को और शूरवीरता के आदर्शों को अपनाकर भक्ति के मूल्यों का उन्होंने क्या है समावेश इसमें समावेश कर दिया था। और नया नयनार और अलावर क्या थे, यह घुमक्कड़ संत थे, यह प्लेस टू प्लेस जाते रहते थे और इन्होंने वहाँ पे क्या है पोएम गांव-गांव जाते थे और क्या है जहाँ पे देवी देवताओं की प्रशंसा में सुंदर उन्होंने क्या कविताएँ रचकर उन्हें संगीतबद्ध मतलब कविताएँ रची और उनको क्या है म्यूजिक के थ्रू गांव-गांव तक लोगों तक पहुंचाया। फिर यहाँ पे एक थोड़ा सा नयनार एंड अलावर्स के बारे में दिया है। There were 63 Nayanars who belong to different caste backgrounds such as potters, untouchable workers, peasant, hunters, soldiers, Brahmins and chief. इसमें जो नयनार ऐसे 63 थे जो कि क्या है इन अलग-अलग जाति के थे, जो कौन-कौन से थे, डिफरेंट बैकग्राउंड से थे, पॉटर्स थे, कुमार थे, अस्पृश्य थे जो अनटचेबल जाति के जिनको माना जाता है, कामगार, किसान, पीजेंट्स थे, शिकारी, सैनिक, ब्राह्मण और, और मुखिया जैसे अनेक इसमें जातियां शामिल हुई थी। The best known among them were Appar, Sambandar, Sundar, Sundarar and Manickavasagar. There are two set of completion of the of their song, Tevaram and Tiruvachakam. इन्होंने क्या है इसमें उनमें सर्वाधिक समृद्ध थे हमारे अपार संबदर, सुंदर सुंदरार और मणिकर्ण स्वार सागर। उनके गीतों के दो संकलन थे, मतलब उन्होंने जो दो उनके दो गीत के संकलन थे, कौन कौन से, तेवरम और तिरुवाचकम। ठीक है, फिर जो अलावर थे, there were twelve Alvars who came from equally divergent backgrounds, the best known being Periya Alvar, this daughter Andal, Tondar Thondaradippodi Alvar and Nammalvar. Their song were compiled in the Deva Divya Prabandham. और उनके अलावर में बारह थे, जिनमें भिन्न भिन्न प्रकार की पृष्ठभूमि से आए थे, अलग अलग जाति से आए थे, जैसे कि ऊपर वाले थे, बैकग्राउंड से थे, और उनकी उनमें सर्वाधिक प्रसिद्ध थे यह जो हमारे मैंने अभी नाम पढ़े थे, क्या थे ये? पेरियालावर, उनकी जो डॉटर थी अंडाल, तोंडर डिपोल अलावर और नमालवार, उन और उनके गीत दिव्य प्रबंधन में संकलित थे। ये था अलावर और हमारे जो न्यानार है, ठीक है। इसमें हैगियोग्राफी के हैगियोग्राफी होती है रिटर्न ऑफ सेंट लीव, मतलब धार्मिक जीव, जीवन, संत जीवन लेखन वो बोलते हैं इसको, राइटिंग टू सेंट लीव, जो संतों की जीवनियाँ लिखना, मतलब जो संत होते हैं उनके बारे में लिखा जाता है, ठीक है। फिर इसके बाद है हमारा between the tenth and twelfth century the Chola and Pandey Pandyan kings built elaborate temples around many of the shrine visited by the saint poets, strengthening the links between the Bhakti tradition and temple worship. इसमें क्या था, दसवीं और बारहवीं जो सेंचुरी उसमें के बीच में चोल और पांड्यन राजाओं ने अन, उन अनेक धर्म स्थलों को, धार्मिक स्थलों पर विशाल मंदिर बनवा दिए, जहाँ की संत कवियों ने, मतलब जो उस टाइम के संत कवि थे उन्होंने यात्रा की थी। और क्या है फिर, इस प्रकार भक्ति परंपरा और मंदिर पूजा के बीच गहरे जो संबंध वह स्थापित हो गए थे। This was also the time when their poems were comply complied. और इस यही वह समय था जब उनकी कविताओं को क्या किया गया, कविताओं का संकलन तैयार किया गया था। बिसाइड्स हायोग्राफीज, हायोग्राफीज मैंने अभी बताया कि क्या होता है, हायोग्राफीज होता है जो संतों धार्मिक जीवनी या संत के जीवनी लेखन होता है, जो कि क्या किसके संतों की जीव, जीवन कहानियों के ऊपर लिखे जाते हैं। और religious biographies of the Alvars and Nayanars were also composed. और इसमें क्या आते हैं, अलावर्स के और इसके अलावा अलावर और नयनार संतों की धार्मिक जीवनियाँ भी इसमें रची गई थी, कंपोज की गई। Today we use these text text as as source for writing histories of the Bhakti tradition. और आज हम भक्ति परंपरा के इतिहास लेखन में इन जीवनियों का स्रोत के रूप में इन जो इनके ऊपर संतों के ऊपर जीवनियाँ लिखी गई इनका क्या करते हैं, यूज करते हैं। अब है डिवोटी एंड द लॉर्ड की भक्त और भगवान। डिवोटी होता है भक्त और लॉर्ड होता है भगवान। This is a composition of Manikkavas Manikkavasagar. यह एक मणिक्कव सागर की रचना है। Into my valley vile body of flesh मेरी और you came as thought it were a temples of gold and shrouded me wholly and saved me A Lord of grace, O gem most pure, sorrow and birth and death and illusion, you took from me and set me free. O bliss, O light, I have taken refuge in you and never can be parted from you. उन्होंने एक कविता लिखी थी कि मुझे क्या है, मेरे हाड़ मांस के इस घृणित पुत, पुतले में तुम आए जैसे यह कोई सोने का मंदिर हो। मेरे कृपालु प्रभु, मेरे विशुद्धतम रतन, तुमने मुझे संतावना देकर बचा लिया। तुमने मेरा दुख, मेरा जन्म मृत्यु का कष्ट और माया मोह हर लिया और मुझे मुक्त कर दिया है। हे ब्रह्मानंद, हे प्रकाशन, मैंने तुम्हें, तुम में शरण ली है और तुम और मैं तुमसे कभी दूर नहीं हो सकता है। ठीक है, ये उन्होंने लिखी थी। किसने लिखी थी? मणिक माणिक माणिक्य सागर ने लिखी थी। ठीक है, अब हम इससे आगे का जो हमारा चैप्टर है फिलोसफी एंड भक्ति, दर्शन और फिलोसफी एंड भक्ति को नेक्स्ट वीडियो में करेंगे। ठीक है।